Hello friends, welcome to LawMadeEasybyAdvocate Drishti. दोस्तों, आपने देखा होगा पिछले कुछ दिनों से एडवोकेट्स पर, वकीलों पर बहुत हमला हो रहा है और उन्हें डर का सामना फेस करना पड़ रहा है। मतलब कहीं ना कहीं वो डरे हुए हैं या किसी तरीके से उन्हें नुकसान पहुंचाया जा रहा है, चाहे उनकी प्रॉपर्टी को, चाहे उनके पर्सन को, मतलब किसी भी तरीके से कहीं ना कहीं एक अच्छा माहौल जो होना चाहिए वो नहीं बन पाया है। तो आज हम उसी के बारे में इस बिल को डिस्कस करेंगे। एक बिल आया है अपने सामने, एडवोकेट्स प्रोटेक्शन बिल, ठीक है। तो ये अपना थर्ड ड्राफ्ट है जो एडवोकेट्स प्रोटेक्शन बिल के बारे में हम बात करेंगे 2021 के, राइट। तो इसमें हम जानेंगे एंड समझेंगे कि एडवोकेट्स को, एक अधिवक्ता को किस तरीके से प्रोटेक्शन दी जाती है एंड किस तरीके से इस समाधान, समस्या का निदान हो सके। तो इस विषय में आज चर्चा करेंगे। तो आज हम इसी के बारे में बहुत डिटेल्स में समझेंगे एंड जानेंगे। लेकिन उससे पहले आप हमारा चैनल कर लीजिए like और Subscribe. चैनल का नाम है LawMadeEasybyAdvDrishti। एंड अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको अपडेट सबसे पहले मिले। चैनल का नाम देख लीजिए LawMadeEasybyAdvDrishti। चलिए आज हम डिस्कस करते हैं, ये सारी स्लाइड्स डिस्कस करेंगे जो आपके लिए यूज़फुल होंगी आपके ऑल इंडिया बार एग्ज़ाम के लिए, या फिर अगर आप आ, कोई भी एडवोकेट से रिलेटेड अगर आप हैं और अगर ऐसे भी आ सकता है इस पर, या फिर जनरल नॉलेज भी होनी चाहिए आपको, अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए अपने एडवोकेट्स के बारे में तो पता ही होना चाहिए। चलिए डिस्कस करते हैं। अब सबसे पहले किसी भी चीज़ को समझने के लिए अब उसका बैकग्राउंड हमें समझना पड़ता है, क्या उसका पर्पस है, क्यों वो लाया गया, उसकी बेसिक नीड क्या थी, उसका ऑब्जेक्ट क्या था। चलिए देखिएगा, ये पूरा English में है, English में यहाँ पे मिल जाएगा और बाकी आई एम एक्सप्लेनिंग, तो दोनों लैंग्वेजेस में हो जाएगा, हिंदी English में। चलिए डिस्कस करते हैं। अब बेसिकली ये है हमारा एडवोकेट्स प्रोटेक्शन बिल जो है हमारा 2021, राइट। तो ये देखिएगा, ये दे रखा है, जस्ट अ सेकेंड, हाँ जी। उसके बाद बैकग्राउंड हम समझते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे रीज़न दे रखे हैं कि क्या हमें आवश्यकता पड़ी, क्या नीड पड़ी, what was basically the object to formulate this advocate protection bill 2021, right. तो बैकग्राउंड में बस यही लिखा है। फर्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें तो उसमें लिखा है कि बहुत सारे असॉल्ट हो रहे थे, बहुत सारे क्रिमिनल फोर्स हो रही थी, इंटिमिडेशन हो रहे थे। ये सब टर्म्स आप पढ़ते हैं ना इंडियन पिनल कोड में, हमला और क्रिमिनल फोर्स। तो बताइएगा सबसे पहले कि ये कौन से सेक्शन से रिलेटेड है इंडियन पिनल कोड में। आप जितने ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स का आंसर करेंगे आपके लिए बेनिफिट होगा, तो करिएगा कमेंट।
तो असॉल्ट अगर होते हैं या क्रिमिनल फोर्स होता है या इंटिमिडेशन होता है या थ्रेट होती है, धमकी दी जाती है वकीलों को, जो लॉ लॉ का जो गवर्न करता है, बेसिकली जो ऑफिसर ऑफ द कोर्ट होता है, जो जिसकी बेसिक लॉ की बेसिक प्रीमाइस होती है एक एडवोकेट पर, जो गवर्न करता है पूरी फंक्शनिंग, पूरी जुडिशियल प्रोसेस, और उसी पर अगर हमला हो, उसी पर अगर धमकी दी जाए उसी को, तो कहीं ना कहीं ये उसकी माइंडसेट को इफ़ेक्ट करेगा और कहीं ना कहीं उसके दिमाग में एक फियर, एक डर का माहौल बैठ जाएगा। तो इसी को ध्यान में रखते हुए ये बिल हमने पास किया है, हमने नहीं मतलब ये बिल लाया गया है, राइट, एडवोकेट प्रोटेक्शन बिल 2021, ठीक है। तो ये है कि फियर को हटाने के लिए बिल पास हुआ है, राइट। अब हम सेकंड पॉइंट की अगर बात करें तो सेकंड पॉइंट में बेसिकली ये लिखा गया है कि एक लॉ की ज़रूरत है। अगर इस तरह की सिचुएशंस प्रिवेल करेंगी तो एक कहीं ना कहीं लॉ की ज़रूरत है, एक लेजिस्लेशन की ज़रूरत है जो लॉ में भी प्रिस्क्राइब्ड है। जो एडवोकेट्स अपनी ड्यूटीज़ डिस्चार्ज करते हैं, जब वो परफॉर्म करते हैं तो कहीं ना कहीं उन्हें एक प्रोटेक्शन मिलनी चाहिए, राइट। उसके अलावा थर्ड पॉइंट की अगर हम बात करें तो थर्ड पॉइंट देखिएगा इसमें क्या लिखा है। देखिए इसमें बेसिकली लिखा है कि uh, कुछ रूल्स होते हैं, right, basic rules of the basic basic principles on the role of lawyers. कुछ बेसिक टेनेट्स होते हैं, कुछ बेसिक गाइडलाइंस होती है किसी भी अथॉरिटी के लिए या किसी भी पर्सन के लिए, ठीक है। और ये तो लॉयर्स की हम बात कर रहे हैं, एडवोकेट्स की बात कर रहे हैं, तो इसमें दो क्लॉजेस दे रखे हैं जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी आप पूरा रीड कर लीजिए, जो भी आपको इंपॉर्टेंट लगे अपने हिसाब से आप देख लीजिएगा। एंड इसका पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम पर ले सकते हैं, राइट। तो इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हम कवर कर रहे हैं वो है कि क्लॉज सिक्सटीन देखिएगा। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। हाँ जी, इसमें दे रखा है क्लॉज सिक्सटीन, ठीक है। देखिएगा क्लॉज सिक्सटीन दे रखा है इसमें। क्लॉज सिक्सटीन में बेसिकली दे रखा है कि कोई भी अगर हरासमेंट होता है, राइट, कोई भी अगर हरासमेंट होता है या कोई भी इम्प्रॉपर इंटरफेरेंस होता है या उन्हें फ्रीली ट्रैवल नहीं किया दे, जा देना चाहिए, मतलब फ्री ट्रैवल में उनको प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि वकील को तो बहुत बार इन एंड आउट जाना पड़ता है, एंड जो एडवोकेट्स होते हैं अगर वो ही इन सब चीज़ में रिस्ट्रेन करेंगे अपने आप को, कहीं ना कहीं रोकेंगे, तो बहुत प्रॉब्लम होने वाली है। और कहीं ना कहीं एक प्रोफेशनल एथिक्स की ज़रूरत है, एक स्टैंडर्ड की ज़रूरत है, और सैंक्शंस जो हैं अगर उन पर लगाई जाएंगी तो वो अपनी इफ़ेक्टिव फंक्शनिंग नहीं कर पाएँगे, अपनी इफ़ेक्टिव डिस्चार्ज नहीं कर पाएँगे जो भी वो प्रोफेशनल ड्यूटीज़ दे, देना चाहते हैं, राइट, अपनी सर्विसेज देना चाहते हैं। इसके अलावा क्लॉज सेवनटीन में दे रखा है कि बेसिकली हमें सेफ गार्ड करनी चाहिए, वो एक अथॉरिटी है तो हमें उन्हें प्रोटेक्ट करना चाहिए, सेफ गार्ड करना चाहिए उनके बेसिक सर्विसेज को, राइट। तो ये सब दे रखा है कि ये बैकग्राउंड बनाते हैं कुछ पॉइंट्स, राइट। अब हम फिफ्थ पॉइंट की तरफ मूव ऑन करते हैं, फोर्थ पॉइंट, फिफ्थ पॉइंट। तो देखिएगा क्या लिखा है इसमें। अब फोर्थ पॉइंट में बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपके एग्जाम्स में भी पूछा जा सकता है, ठीक है। यहाँ पर एक केस दे रखा है, हरिशंकर रस्तोगी वर्सेस गिरधर शर्मा 1978, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें बोल रखा है एडवोकेट कौन होते हैं, एक officer of the court. Advocate की फंक्शनिंग में क्या बोला, advocate is officer of the court, right. तो ये है बहुत इंपॉर्टेंट। तो आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि advocate officer of the court कौन से केस में कहा गया। तो इस इस तरीके से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं जो रिसेंट चीज़ें आती हैं, Bills वगैरह जो आते हैं, राइट। तो ये है। उसके अलावा इसमें बेसिकली यही दे रखा है, पूरा रीज़न बता रखा है कि बार जो होती है वो एक्सटेंशन होती है जस्टिस की, और कहीं ना कहीं कोर्ट के लिए अकाउंटेबल जो होता है पूरी जुडिशल प्रोसेस के लिए सर्विसेज रेंडर करता है। तो एडवोकेट का रोल बता रखा है कि एडवोकेट हमारे लिए क्यों इम्पोर्टेंट है एंड उसको प्रोटेक्ट करने की बेसिक नीड क्या है, राइट। अब हम फिफ्थ पॉइंट की तरफ मूव ऑन कर लेते हैं। फिफ्थ पॉइंट में बेसिकली ये दे रखा है कि अगर बहुत सारी केसेस होते हैं जब थ्रेट मिलता है उन्हें मलेशियस या फ्रिवलेस, मतलब झूठा केस पार्टीज़ के द्वारा, तो कहीं ना कहीं इंटरफेरेंस हो जाता है परफॉर्मेंस ऑफ ड्यूटीज़ में, जो नहीं होना चाहिए, राइट। क्योंकि वो तो अपनी गुड फेथ में ड्यूटीज़ रेंडर कर रहे हैं, गुड फेथ में कर रहे हैं, और अगर आप इंटरफेयर करेंगे तो वो इम्पार्शियल जो चीज़ होती है वो नहीं हो पाएगी, राइट। अब हम सिक्स पॉइंट की तरफ मूव ऑन कर लेते हैं। सिक्स पॉइंट में बेसिकली ये दे रखा है कि uh, जो अरेस्टेड पर्सनस होते हैं, जो एडवोकेट्स कई बार अरेस्टेड पर्सनस को अरेस्ट करते हैं या करवाते हैं या उनकी प्रोसेस में इन्वॉल्व होते हैं, तो उनसे भी प्रोफेशनल जो बिहेवियर है वो नहीं किया जाता। जो प्रिविलेज कम्युनिकेशन है उनसे उन पे क्वेश्चन कर दिया जाता है, जो कहीं ना कहीं ह्यूमन राइट्स का वायलेशन होता है, राइट। कि आप उनके बेसिक राइट्स को मतलब हर्ट कर रहे हैं, उनकी इंटेग्रिटी को हर्ट कर रहे हैं और अननेसेसरी एक इंटरफेरेंस हो जाता है, राइट। उसके बाद हम नेक्स्ट पॉइंट की तरफ मूव ऑन करें तो इसमें बेसिकली ये लिखा है कि आ, कोई भी अगर एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस होता है in the administration of justice, तो ये सब कुछ रीजंस हैं हमारे पास सात आठ जो हमारे एडवोकेट्स को आ, मतलब कहीं ना कहीं लगा कि नुकसान पहुँचा रहे हैं, कहीं ना कहीं उसके माइंडसेट को अफेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारा बैकग्राउंड बना जिसके लिए हमें लाना पड़ा एडवोकेट प्रोटेक्शन बिल 2021, राइट। बहुत इंपॉर्टेंट है, लॉ स्टूडेंट को पता होना चाहिए। चलिए डिस्कस कर लेते हैं अब उसमें क्या लिखा है। देखिए हमारे सामने आ गया है एडवोकेट प्रोटेक्शन बिल, ठीक है। अब जैसे ये बिल है, ऐसे ही हमने अपनी चैनल पर एक और वीडियो डाला था बिल के रिगार्डिंग माइंस एंड मिनरल्स वाला bill, mines and minerals regulation. तो बहुत इंपॉर्टेंट है वो भी, वो भी आप देखिए, क्योंकि लोगों को लगता है कि बिल्स वगैरह तो नहीं पूछे जाते, लेकिन एसे वगैरह में आप कोट कर सकते हैं या इंटरव्यू में तो बहुत हेल्प करेंगे, क्योंकि Current लेटेस्ट चीज़ें होती हैं, बिल्स वगैरह का आपको पता होना चाहिए। एंड जहाँ पे भी जी के जी एस या Current की चीज़ें आती हैं या लॉ में भी बहुत आपको पता ही होना चाहिए, अपडेट रहना चाहिए, तो वो भी देखिएगा आराम से। चलिए आज हम डिस्कस करते हैं एडवोकेट प्रोटेक्शन बिल 2021। तो अभी तक हमने क्लियर कर लिया सात रीजंस इसके जो हमने जिसकी वजह से ये लाया है एडवोकेट प्रोटेक्शन बिल 2021, राइट। अब ये ब्रीफली डिस्कस कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हम कवर करेंगे। अब फर्स्ट सेक्शन में इसमें कुल मिलाकर 14 सेक्शन से रखें। तो फर्स्ट सेक्शन में दे रखा है इसका नाम एडवोकेट प्रोटेक्शन बिल 2021, होल ऑफ इंडिया पे लगेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट जैसे ऑफिशियल गजट में नोटिफाई करेगी वैसे ही अपॉइंट करेगी, वैसे माना जाएगा, राइट। अब सेक्शन टू की तरफ मूव ऑन कर लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें दो डेफिनेशन दे रखी हैं जो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एक्ट ऑफ वायलेंस, वायलेंस होता है मतलब हमला, जो किसी पे अत्याचार करना। तो इसमें बेसिक बेसिक चीज़ें देख लीजिए जो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगी। जैसे इसमें दे रखा है हरासमेंट, किसी को भी परेशान करना, कोअर्जन, असॉल्ट, हमला, criminal threat, criminal force, right. तो ये सब चीज़ें हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट में देखिएगा हार्म, इंजरी, चाहे वो सिंपल हो चाहे वो ग्रीवियस हो, तो किसी भी तरीके से अगर अत्याचार किया जा रहा है, मतलब कहीं ना कहीं उसके माइंड को अफेक्ट कर रही हैं वो चीज़ें, उसके मन में डर बैठा रही हैं, जिससे वो अपनी सर्विसेज रेंडर नहीं कर पा रहा है, इफ़ेक्टिव एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस नहीं हो पा रहा है। तो ये कहीं ना कहीं एक सवाल खड़ा करता है जिसके लिए हमारे सामने पेश है एडवोकेट प्रोटेक्शन बिल, राइट। चलिए थर्ड पॉइंट की तरफ मूव ऑन कर लेते हैं। थर्ड पॉइंट में क्या लिखा है, कोई भी सिंपल या ग्रीवियस, उसे कोई डेंजर हो, ठीक है, तो डेंजर, उसके अलावा डेंजर आ गया। उसके अलावा कोई भी हार्म है या इंजरी है, ठीक है, नुकसान, सिंपल या ग्रीवियस, या कोई भी कोअर्जन है प्रिविलेज कम्युनिकेशन के लिए। तो प्रिविलेज कम्युनिकेशन आप बताइएगा इंडियन एविडेंस एक्ट में प्रिविलेज कम्युनिकेशन क्या होता है? उसको जानबूझकर बोला जा रहा है कि आप बताइए, जो चीज़ वो नहीं बताना चाहता उसे भी प्रिविलेज कम्युनिकेशन है, लेकिन तब भी उसे रिवील करवाई जा रही है, धमकी दी जा रही है कि आप बताइए, या वकालतनामा उससे कहा जा रहा है कि आप विड्रॉ करो, या लॉस या डैमेज कर रहे हैं उसकी प्रॉपर्टी को या डॉक्यूमेंट्स को, ठीक है, कहीं ना कहीं उसे क्षति पहुंचा रहे हैं, या लैंग्वेज डेरोगेटरी यूज़ कर रहे हैं। तो ये सब रीजंस बनते हैं एक्ट ऑफ वायलेंस के, राइट। अब नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम एडवोकेट प्रोटेक्शन बिल 2021 पढ़ रहे हैं, तो हमें ये पता होना चाहिए एडवोकेट की क्या डेफिनेशन आएगी। एडवोकेट का वही मीनिंग होगा, सेम मीनिंग असाइन किया गया है जो two sub clause one A of the advocate, देखिएगा इसमें क्या लिखा है, एडवोकेट एक्ट 1961, राइट, ठीक है। और उसके अलावा यहाँ पे बहुत सारे एक्ट से रखे हैं, सेम मीनिंग होगा एडवोकेट एक्ट 1961, BCI, practice, place of practice verification rules और आईपीसी इंडियन, सब में एडवोकेट का मतलब वही रहेगा, राइट, जब तक कुछ और ना बताया गया है, ठीक है। अब हम मूव ऑन कर लेते हैं अपने सेक्शन थ्री की तरफ। अब सेक्शन थ्री हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे मिस मत कीजिएगा, ठीक है। सेक्शन थ्री इस पूरे उसका क्रक्स है, मतलब बेसिक एक बोलते हैं ना इम्पॉर्टेंट, मोस्ट इम्पॉर्टेंट सेक्शन है, कुछ नहीं, बस मे, मेन बेस बना रखा है इसे। इसमें बेसिकली यही दे रखा है कि अगर कोई भी कमिट करता है या अबेट करता है, तो अबेटमेंट बताइएगा आप कहाँ पर अबेटमेंट आपने सुना होगा तो, तो अगर एडवोकेट के अगेंस्ट आप अबेट करते हैं, किसी को उकसाते हैं या खुद करते हैं कमिट, तो एक्ट ऑफ वायलेंस के लिए जो हमने सेक्शन टू में पढ़ा डेफिनेशन, तो उसके लिए हमें पनिशमेंट दंड दिया जाएगा और वो कितना रहेगा, सिक्स मंथ्स, ठीक है, सिक्स मंथ्स और जो पाँच साल तक हो सकता है। और इसके अलावा हमें वन लाख रुपीज़ तक का फ़ाइन भी भरना पड़ेगा, ठीक है। और अगर आप रिपीटेड ऑफेंडर हैं, आपने, आप नहीं माने, आपने दोबारा कर दिया, तो इसकी पनिशमेंट आपकी डिफरेंट हो जाएगी, जो है हमारी, देखिएगा यहाँ, यहाँ क्या लिखा है, वन ईयर, राइट, तो वन ईयर और क्या लिखा है यहाँ पर टेन ईयर्स, जो दस साल तक एक्सटेंड होगी। और इसमें क्या लिखा है, दो लाख तक का फ़ाइन, ठीक है। तो ये देखिएगा टू लाख रुपीज़ तक का फ़ाइन यहाँ पे इम्पोज कर दिया जाएगा, राइट। तो ये है।
अब सेक्शन थ्री इंपॉर्टेंट बताया था, अब सेक्शन फोर की तरफ मूव ऑन करते हैं। अग-, अगर आप ऐसा एक्ट ऑफ वायलेंस करते हैं अगेंस्ट द एडवोकेट तो आपको पनिशमेंट तो मिलेगी, इसके साथ आपको कंपनसेशन भी बढ़ना पड़ेगा। और कॉम्पनसेशन कितना होगा, जो, अ, ये देखिएगा यहाँ पे क्या लिखा है, कॉम्पनसेशन, अ, जो होगा वो डबल होगा, राइट। इंपॉर्टेंट है ये, double the amount of fair market value of the damage property. जितनी भी आपने प्रॉपर्टी को नुकसान, अ, करा है उसका डबल, या फिर जैसा भी कोर्ट ने डिटरमाइन किया है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। और अगर आप फेल करते हैं उसे देने में तो आपसे रिकवर किया जाएगा as the arrear of land revenue और under the recovery revenue recovery act nineteen eighteen ninety, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। अब सेक्शन, अ, फोर फाइव की बात करते हैं। फोर तो हमने क्लियर कर लिया, कंपनसेशन के बारे में बात की है। फाइव में क्या बोला है, फाइव में बेसिकली नेचर बताई है कि कोई भी ऑफेंस जो होगा सेक्शन थ्री में वो कॉग्निजेबल होगा, नॉन बेलेबल होगा। तो बताइएगा कि कॉग्निजेबल की आपने डेफिनेशन कहाँ पढ़ी है, इसके अलावा नॉन बेलेबल की डेफिनेशन आपने कहाँ पढ़ी है। एंड जो भी अब इसे ट्राई कौन करेगा, तो ट्राई हमेशा इसे पुलिस ऑफिसर करेगा जो सुपरिटेंडेंट की रैंक से बिलो नहीं होगा, मतलब उसकी रैंक से नीचे नहीं होगा, ठीक है। अब लिमिट बता दी, लिमिट, अ, बताइए नेक्स्ट पॉइंट में, देखिएगा नेक्स्ट पॉइंट में लिमिट क्या है। इसमें बेसिकली यही दे रखा है कि, अ, लिमिट, राइट, तो इन्वेस्टिगेशन की लिमिट क्या रहेगी, इन्वेस्टिगेशन की लिमिट क्या रहेगी, thirty days from the date of registration of the F I R, ठीक है, तो इम्पॉर्टेंट है। एंड कौन, कहाँ पर ये होगा, तो डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज के सामने होगा, राइट, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब फिफ्थ सेक्शन में, अ, ये सब हो गया। अब फिफ्थ सेक्शन में हमें बता दिया, ये हो गया सारा, ये तो, अ, हमारे पॉइंट्स हो गए, ठीक है। अब इसमें, अ, एक चीज़ और बताइए कि अगर, अ, लिमिट, टाइम लिमिट कितनी हो सकती है, right, day to day proceedings होंगी, ये सब हमने क्लियर कर लिया। नेक्स्ट, अ, क्योंकि बहुत बड़ा है तो इसीलिए नेक्स्ट इसमें ये दे रखा है कि, अ, एक बार अगर टाइम रन होना शुरू हो गया तो वो, अ, बार बार, अ, मतलब एक, एक बार रन होना शुरू हो गया तो वो रुकेगा नहीं, ठीक है। जैसे लिमिटेशन एक्ट में आपने एक सेक्शन पढ़ा होगा, बताइए कौन सा सेक्शन है कि once the time runs it will not stop, it will continue, ठीक है। और, अ, सारा जो प्रोसीजर है वो एक साल में आपको कंप्लीट करना है। एंड, अ, अगर आप वो नहीं कर पाते हैं तो जज जो हैं वो रिकॉर्ड करेंगे रीजंस, राइट, रीजंस रिकॉर्ड करेंगे। और अगर, अ, एक्सटेंड करना है तो वो सिक्स मंथ से ज़्यादा एक्सटेंड नहीं कर पाएँगे, ठीक है। अब सेक्शन सिक्स की बात करें तो सेक्शन सिक्स में बस यही लिखा है कंपाउंडिंग जो होगी with the permission of the court होगी, कोर्ट न्यायालय की परमिशन के साथ इसे कंपाउंड भी किया जा सकता है। सेक्शन सेवन अगेन इंपॉर्टेंट है, पुलिस प्रोटेक्शन के बारे में बात की गई है। पुलिस प्रोटेक्ट, पुलिस कब प्रोटेक्ट करेगी, तो एडवोकेट जो है वो खुद ही में एक विक्टिम है जो एक्ट ऑफ वायलेंस का, तो जब तक कोर्ट डीम फिट, जब तक कोर्ट चाहे तब तक उसे प्रोटेक्शन दे सकती है, जितनी भी उसको ड्यूरेशन देनी है तो ये कोर्ट की मर्ज़ी है। इसके अलावा हाई कोर्ट जो है वो पर्सनल एंटीसीडेंट्स देखेगी, जो प्रीवियस रिकॉर्ड होगा एडवोकेट का वो खुद हाई कोर्ट स्क्रूटनाइज करेगी, राइट। नेक्स्ट है हमारा थर्ड पॉइंट, ठीक है। तो इसमें दे रखा है कि अगर जो पुलिस प्रोटेक्शन है, राइट, एक सेकेंड, जो पुलिस प्रोटेक्शन है, पुलिस सिक्योरिटी है, वो हमेशा एडवोकेट को मिलेगी और वो रेफ़र कर दी जाएगी registrar of the district court या हाई कोर्ट, ठीक है, जैसे भी सूटेबल हो। इसके अलावा अगर पुलिस अपनी सर्विसेज डिसकंटिन्यू करना चाहती है तो उन्हें एडवोकेट को एक हफ्ते का नोटिस, यहाँ लिखा है ना one week notice, one week का नोटिस देना पड़ेगा, उससे पहले वो विड्रॉ नहीं कर सकती। सेक्शन एट की बात करें, सेक्शन एट में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, advocate deem to be the officer of the institution, officer of the court बोला जाता है। इसमें बहुत सारी चीज़ें कवर होंगी, ट्रिब्यूनल्स के सामने वो पेश होते हैं, अथॉरिटी के सामने वो पेश होते हैं, तो उनको सेम ट्रीटमेंट मिलना चाहिए, राइट। सेक्शन नाइन की बात करते हैं तो सेक्शन नाइन में बेसिकली यही दे रखा है कि प्रोटेक्शन के बारे में बात की गई है, प्रोटेक्शन ऑफ द एक्शन, जो भी आ, सारी प्रोसीडिंग्स होंगी उनके खिलाफ कोई भी प्रोसिक्यूशन नहीं होगा, कोई भी सूट नहीं होगा अगर वो गुड फेथ में कर रहे हैं, ठीक है। अगर वो गुड फेथ में कोई भी काम कर रहे हैं तो उनके खिलाफ कुछ भी कार्रवाई नहीं होगी। तो बताइएगा गुड फेथ कहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं हम सेक्शन टेन की, थोड़ा बड़ा हो गया है तो सेक्शन टेन कोई बात नहीं। सेक्शन टेन है हमारा मलेशियस प्रोसिक्यूशन। बहुत इजी लैंग्वेज में मैंने आपको बताने की कोशिश की। चलिए, इसमें बेसिकली लिखा है कि अगर कोई भी कोर्ट फाउंड करती है कोई भी मलेशियस, कोई भी जस्टिस को डिरेल करने के लिए, मतलब प्रोसेस को बड़ा करने के लिए, लंबा करने के लिए या देरी करने के लिए कोई भी प्रोसीडिंग्स इंस्टीट्यूट हुई हैं तो वो डिसमिस हो जाएंगी प्रोसीडिंग्स और कॉस्ट देनी पड़ेगी, ठीक है। तो कोई भी इसमें जो है वो अपनी मनमानी नहीं कर सकता।
और कुछ भी गलत काम नहीं अलाउ किया जाएगा। इसके अलावा अगर कोई भी पर्सन फाउंड होता है कि किसी ने जानबूझकर किसी को फंसाने की कोशिश की है, एडवोकेट के अगेंस्ट कुछ भी कार्रवाई करने की कोशिश की है, तो वहाँ पे लिखा है एक लाख रुपए तक का फ़ाइन। तो ध्यान रखिएगा इसे, जो लोग एडवोकेट्स नहीं हैं और ये वीडियो देख रहे हैं, तो अगर कोई भी एडवोकेट को फंसाने की कोशिश करता है और वो भी गलत तरीके से, उनको जानबूझ के फंसाना या किसी भी तरीके से कोर्ट का टाइम वेस्ट करना, तो एक लाख रुपए तक का फ़ाइन हो सकता है, ध्यान रखिएगा इसे। अब प्रिजम्पशन दे रखी है सेक्शन इलेवन में। प्रिजम्पशन बेसिकली ये दे रखी है कि अगर कोई भी प्रिविलेज कम्युनिकेशन होती है, ठीक है, तो प्रिविलेज कम्युनिकेशन में जब एडवोकेट्स नहीं डिस्क्लोज करते और कोई भी पब्लिक सर्वेंट उन्हें कोअर्स करता है, ठीक है, मतलब ज़बरदस्ती लेने वाली प्रिजम्पशन मानी जाएगी, ठीक है। तो ज़बरदस्ती उनसे कुछ नहीं लिया जा सकता, प्रिविलेज कम्युनिकेशन है तो एडवोकेट्स अलाउड नहीं करते कि उनसे कुछ भी डिस्क्लोज कराया जाए unless and until it is necessary in the interest of justice. लेकिन अगर पब्लिक सर्वेंट नहीं मानते हैं और उन्हें कोअर्स करते हैं, उन्हें ज़बरदस्ती करते हैं, मजबूर करते हैं, तो प्रिजम्पशन मानी जाएगी कि दे आर कोअर्सिंग, ठीक है। फिर ट्वेल्व में दे रखा है बेसिकली, देखिएगा यहाँ पे दे रखा है acts not in derogation with any other law, ठीक है। तो किसी भी दूसरे लॉ के साथ डेरोगेशन नहीं होना चाहिए, किसी भी वायलेशन नहीं होना चाहिए दूसरे एक्ट का, ठीक है। फिर थर्टीन में दे रखा है power to make rules. Thirteen में देखिएगा, थर्टीन में क्या दे रखा है कि कौन कौन बना सकता है, इसमें ये दे रखा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफिशियल गैजेट में डिक्लेयर करेगी बार काउंसिल ऑफ इंडिया से कंसल्ट करके। और नेक्स्ट पॉइंट में बेसिकली ये दे रखा है कि अगर both the houses of parliament अगर सेशन में जो भी डिसाइड करती है वो ही अल्टीमेटली प्रिवेल करेगा अगर उनके सामने रखा गया है। सेक्शन फोर्टीन की बात करें, क्योंकि फोर्टीन सेक्शन है इसमें टोटल, तो एप्लीकेबिलिटी के बारे में बात की गई है। एप्लीकेबिलिटी C R P C nineteen seventy three कि जो भी बेल, बॉन्ड्स और अपील हैं वो उसी तरह अप्लाई होंगी जो सी आर पी सी के प्रोविजंस में अप्लाई होती हैं, राइट। तो ये हमने पूरा समझा advocate protection bill along with 14 sections and the background with 7 reasons why the advocate protection bill is made, right? तो ये है। बाकी आ, ये आपको वीडियो बहुत काम आने वाला है आपके एसे राइटिंग के लिए, आपके इंटरव्यू के लिए एंड एज एन एडवोकेट आपके मतलब नॉलेज एनहांस करने के लिए। And all India bar exam में भी ये पूछा जा सकता है, इसकी टाइम लिमिट या कुछ भी इनसे रिलेटेड पूछा ही जा सकता है। इसके अलावा आप हमारे चैनल को, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ बेल आइकन प्रेस कर लीजिए एंड like कर दीजिए। दोस्तों प्लीज़ like कीजिए, जिससे हमें मोटिवेशन मिले, हम आपके लिए लेटेस्ट अपडेट्स लाते हैं। तो आपको बस करना है like और Subscribe एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बस ये तीन काम कर दीजिए जिससे हमें मोटिवेशन मिले एंड आपके लिए सबसे यूज़फुल इन्फॉर्मेशन हम ला सकें। इसके अलावा आपको हमारे चैनल पर मिलेंगे English के वीडियोस, History के videos, Case Analysis and legal quiz, 2019 के सारे केसेस, इंपॉर्टेंट लैंडमार्क एंड 2020, इसके अलावा current affairs, torts, SRA, partnership, Assam judiciary वाला नोटिफिकेशन आया, उसको लोगों ने कम देखा लेकिन वो भी भरिए। अगर आपको लगता है कि आप उसके लिए अफोर्ड कर सकते हैं तो वो भी भरिए। एंड सी जे आई जो नए अभी अपॉइंट हुए हैं उनके बारे में इलाहाबाद हाई कोर्ट के, वो लोगों ने कम देखा लेकिन क्वेश्चन आ सकता है, एक्सपेक्टेड है। इसके अलावा सारे नोटिफिकेशंस आपको मिलते हैं, M P A D P O, M P district legal aid officer जो न्यू निकला है, तो ये सब इम्पॉर्टेंट है। हरियाणा से, हरियाणा, हरियाणा की जो Exams हैं पूरी Strategy हमने बताई कि कैसे आप तैयार कर सकते हैं। एंड बिहार के माइनर जो एक्सप्लोजिव सब्सटेंसेस एक्ट, वो सब चीज़ें हैं वो आपके सब काम आने वाली हैं। माइंस एंड मिनरल्स बिल लेकर आए थे, जूही चावला वाला केस लेकर आए थे, तो ये सब इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपके लिए यूज़फुल रहने वाली हैं। तो कर लीजिए like, Subscribe एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और दोस्तों एक चीज़ और कि अगर जो लोग हमसे मटेरियल चाहते हैं तो वो भी हमें बता सकते हैं एंड वो हमें मेल कर दीजिएगा, तो आप वो भी आ, कुछ नॉमिनल प्राइस पर हमसे ले सकते हैं, ठीक है। तो बाकी टेलीग्राम पे आप हमसे जुड़ सकते हैं एंड बाकी इंस्टाग्राम पर और यूट्यूब पे आप कम्युनिटी पोस्ट में भी चेक कर सकते हैं, सारी पोस्ट डाली जाती हैं, तो जो भी अपडेट्स होती हैं वो आपको मिल जाती हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के साथ, नोटिफिकेशन के साथ और मोटिवेशन के साथ। टिल then आप अपना ध्यान रखिए एंड जो भी लोग Batch ज्वाइन करना चाहते हैं वो भी हमें मेल कर सकते हैं एंड इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। बहुत जल्द आ, हम दोबारा सारे सब्जेक्ट्स का बहुत जल्द क्रैश कोर्स स्टार्ट कर रहे हैं और आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं उसे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.